सहारनपूर पूलिस ने एक ऐसे यूवक को गिरफतार किया है जो वकीलों और डॉक्टरों के संपर्क में रहता था और फरजी मेडिकल बनवाया करता था फरजी मेडिकल के आधार पर फरजी मुकत में दर्ज कराया जाते थे और इस तरह लोगों को ब्लैक मिल किया जाता था SPC T अभी मन्यू मांगलिक ने बताया कि पकड़े गई यूवक के पास से एक मुबाइल फोन मिला है जिसमें कुछ रिकोर्डिंग्स हैं और इन रिकोर्डिंग्स के आधार पर पता लगाया जा रहा है कि इस खेल में कौन-कौन डोक्टर शामिल है अभी एक डोक्टर का न सब्सक्राइब कैसे किसे सब्सक्राइब करते हैं इसमें जो आज अभ्यूक्त हम जिसको गरफतार करके भेज रहे हैं यह फर्दन है इसका न और दलाली का काम करता था यह वकीलों के संपर्क में रहता था और कुछ कॉंटक्ट इसके SBD अस्पताल में बड़े-बड़े डॉक्टरों से भी थे जो उसके कहने पर गलत मेडिकल बनाए करते थे उसके अधार पर जिससे धारा बढ़ जाए या दूसरे पक्षों में दौनब पक्षों के बीच में किसी तरह का समझौता हो जाए उसको ध्यान रखते हुए साक्षे मिले हैं कि बीडी शर्मा के संपर्ग में रहता था वह वहाँ पर जब अमेडिकल ऑफिसर के रूप में बैठते थे तो उनके द्वारा फर्जी मेडिकल कराए गाए हैं उसी साक्षों की अभी गहनता से चानबीन हो रही है उन्हें वेरिफाय कराया जा रहा है उन पूछता जब करी तो इसमें बताए कि पिछले तीन साड़े तीन साल से डॉक्टरों के संपर्ग में था और सतन इसके द्वारा बताया गया कि 30-40 मेडिकल ने बनवाए गाए हैं इसके फोन से कुछ रिकॉर्डिंग मिली है उसका हम इस टाइम पर विशलेशन करा रहे हैं उनको सुन रहे हैं तो जैसे जैसे तथे सामने आएंगे उन्हों केसे में भी कारवाई की जाएगी डिपेंड करता है मेडिकल पर, किस तरह का मेडिकल बनना है, किस तरह की चूट बननी है, और सबसे बड़ी बार डिपेंड करता है उस पार्टी पर जो मेडिकल बनना चाहती है, उसी के अधार पर इनका प्राइस फिक्स किया जाता था, उसतन पचास से साथ हजार रुपे मे मेडिकल बनता था जिसमें इसका कमिशन कुछ पांच दस पंद्रह हजार का रहता था